हाई फ्रेंड्स यह वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेट है अगर आप आर्ट सब्जेक्स से रिलेटेड हैं यानि कला से रिलेटेड हैं तो क्योंकि इस वीडियो में आपको NCRT बुक पे बताया जाएगा सिंधुगाटी सभिता की बारे में जो कि NCRT बुक से लिया गया हैं तो इस वीडियो को ध्यान से देखें इसमें सिंधुगाटी सभिता की जो मुहरे थी कैसी प्रचलित थी या वहां की लोग कैसे थे सारी जानकारी या उस पे मोहन जोड़ो या सिंधु नाम कैसे पड़ा और सारी जानकारी जो की एक्जाम में पूछे जाते हैं उन्स अभी विधिवत चर्चा होगी इस वीडियो में ठीक है तो अभी तक अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें जिससे की आपके लिए यूसफुल्ड है अगर आप कला से तयारी कर रहे हैं और मेरे सारी वीडियो आप तक पहुंचता रहे हैं आइए स्टार्ट करते हैं सिंद्धु घाटी सब्वेता जैसा किसका नाम ही है सिंद्धु घाटी सब्वेता यानी सिंदु नदी है ठीक है और उसके घाटी मानिक किनारे में जो बसी सब्वेताएं हैं उनके बारे में जानकारी इस वीडियो और पस्चिम पंजाब में हडपा में मिले हैं इन खुदाईयों ने प्राचीन इतिहास की समझ में क्रांति ला दी देख रहा है एक एक हडपाई मुहर यहां पर दर्साया गया है आपके बीच ठीक है तो एक इस प्रकार से एक सिंगी बैल ठीक है यह आपको दिख रहा होगा एक सिंगी बैल है और उसमें कुछ उसकी लीपी भी लिखी गई है उपर लेकिन इस लीपी का अभी तक कोई पता नहीं चल पाया है यानि इस लीपी का नाम भी नहीं पता चला है और चित्र के हिसाब से जिस प्रकार से बना है उस हिसाब से हम यहीं कह सकते हैं कि सिंदु क कि जो लीपी है वो चित्रात्मक है ठीक है सिंध की लीपी जो है चित्रात्मक है और एक सिंगी बैल यहां पर मुहर मिला है इसे मुहर कहते हैं ठीक है तो इस प्रकार से ये आगे देखे तो मोहन जोड़ों हडपा एक दूसरे से काफी दूरी पर हैं दोनों अस्थानों पर इन खंडहरों की खोज मात्र एक संयोग थी ठीक है इस बात से इस बात में संदेय नहीं है कि इन दोनों के बीच भी ऐसे ही बहुत से और ऐसे नगर आउसिस दबे पड़े होंगे जिन्हें प्राचीन मनुष ने बसाया था आपको रूबरू कराना चाहते हैं कि सिंद्ध की घ़ले जो खुदाई होई वह अनली के अवब 3% होई है तो 3% में जो अभी तक मिले है अस्थल वहां कि जो खुदाई हूई है और जो चीज मिले है वह 3% है अगर यह सोचिए कि 97% अगर खुदाई हो जाए तो वो कितना चीज मिलेगा आपको भलीभात मालूम होगा कि सारी खुदाईया जो मिल रही है तो शेंद सभी का सिंधु घाटी से संबंध है मेरा कहने का मतलब यही है ठीक है यह सब्रता बीसी सुरूप से उत्तर भारत में दूर दूर तक फैली हुई है आगे देखे संभव है कि मनुष्य में भी इस सुदूर अतीत को उधगटित करन इस संभ्यता के आउसिस इतनी दूर दूर जगहों पर मिले है जैसे कि पस्चिम में, काठियावार में और पंजाब के आमला जिले में यह विश्वास किया जा सकता है कि संभ्यता गंगा की घाटी तक फैली हुई थी इसलिए यह केवल सिंधु घाटी संभ्यता भर नहीं उससे बहुत अधिक है अब तक हम सिंधु के बारे में जो भी जान चुके हैं उसका बहुत महत्त्य है कि संभ्यता आज जिस रूप में मिली है उसमें उससे अनुमा लगा जा सकता है कि वह अत्यंत बेक्षित संभ्यता थी और उस इस्तित तक पहुचने में उसे हजारों वर्स लगे होंगे आश्चार की बात यह है कि यह संभ्यता प्रधान रूप से धर्म निर्पेक्ष संभ्यता थी धार्मिक तत्त मौजूद होने पर भी इस पर हावी नहीं पड़ी संभत देखा जाए ही यह कि अभी तक जो हमारी रहन स्रहन की प्रक्रिया है उससे बहतरी लेकिन उस समय की सिंदुगाटी की सभ्यता ती यानि जो हड़ापाई सभ्यता मिलती है मोहल जो दुड़ की खुदाई मिलती है उस समय जो वहां की समय कि साफसे वहां का प्रचलन था विकास था बहुत अच्छा था लेकिन उसमें भी धर्म निर्प्यक्षता थी लेकिन आज के दौर में तो समझ लीजिए कि कंडिजन सही नहीं चल रहा है ठीक है उस समय बलकि अच्छा था अभी जो चल रहा है उसमें हमको अच्छाई को तरास कर अच्छाई के मार्क पर ही आगी बढ़ना है ठीक है और आगी देखे तो यह भी असपस्ठ है कि भारत में मुहन जोड़ो और मिष्ण की सभेताओं से संबंध अस्थाबित किया और राट किया कुछ तरिश्टेवों से यह सभेता उनकी तुलना में बहतर थी यानि सिन्द्व गाती के जो सभेता है वह मğहन जोड़ो फारस और मिष्र की सभेता सी अच्छी थी ठीक है लेकिन भी भीतर ही भीतर निरंतर्ता की ऐसी स्रिंखला चली आ रही है कि जो आधोनिक भारत को छह साथ हजार पूरा ने उस बीते हुई यूग से जोडती है जब संभुता सिंदुगाटी सभ्यता की शुरुवात हुई थी यह देखकर अचरज होता है कि मोहन जोड़ो असनानागार है जो कि बहुत ही फिमस है अभी मैं कोई एक वीडियो ऐसा बनाऊंगा आप कमेंट्स करेंगे जो कि केवल यह स्नानागार पर ही रहेगा असनानागार की लंबाई चौड़ाई उचाई कैसे बना कब बना क्या प्रक्रिया से बना बीधिवत जानकारी देंग है एक मोहन जोड़ो फिल्म आई है उससे आप जरूर देखें रितिक रोशन जी की है बहुत ही अच्छी मोवी है सिंदुगाटी सभ्यता से मोहन जोड़ो सभ्यता से उसमें बहुत सारी जानकारी आपको प्राप्त हो जाएंगी तो यह बात दिल्चस्प है कि भार्त की अ श्यान रूप में दिखाई पड़ती है वह जीवन के तौर तरीके से परचित नहीं है उसके कलाओं और जीवन की सुख सुभिधाओं में उल्लेखनी तकनी की प्रगत कर ली है उसने क्यों सुंदर वस्तूओं का स्रेजन नहीं ही नहीं किया बलकि आधुनिक सभ्यता के उ उपयोग और ज्यादा ठेट चिन्हों अच्छे हमामों और नालियों के तंत्र का निर्माड भी किया अब उसमें क्या था आरियों का आगमन जो हुआ उसके बारे में देख ले कि सुन्दुगाटी सभ्यता के ये लोग कौन थे और कहां से आये थे आरे जहांके जो की आरि इसी देश की संस्कृती थी और उनसे जुड़ी जो साखाएं दक्षे भारत में भी मिल सकती है कुछ विद्वानों को इन लोगों को डक्षे भारत की द्रविड जाती हो संस्कृत के बीच अनिवार समानता दिखाई पड़ती है यदि प्राचिन समय में कुछ लोग भारत में आये भी थे तो यह घटना मोहंजोदुडो के समय से कई हजार वर्स पहले घटी होगी व्यावहारिक दिख्ट से हम उन्हें भारत के ही निवासी मान सकते हैं सिंदुगाटी सभथा के बारे में कुछ लोगों का कहना है कि उनका अंद अकस्मात किसी ऐसे दुरघटना से हो गया जिनकी कोई ब्याख्या नहीं की मिलती सिंदु नदी अपनी भैंकर बाढ़ों के लिए प्रसिध है जो नगरों और गाओं को बहा ले जाती है यह भी संभव है कि मौसम के परिवर्तन से धीरी धीरी जमीन सूखते गए और खेतों पर रेगिस्तान चा गया मौसम जोदलों के खंडहर अपने आप में इस बात का प्रमाड है कि बालू की तपर तहजमती गई जिससे सहर की जमीन की सत्ह उची उठती गई और नगरवासियों को मजबूर होकर पूराने नियों पर उचाई पर मकान बनाने पड़े खुदाईस में निकले कुछ माकान दो या तीन मंजिले जान पड़ते हैं ऐसा प्रतीत होता है वे इस बात का सबूत है कि सत्ह के उचे उठने के कार्ण समय समय पर उनकी दीवारे उचे उठती गई हम जानते हैं कि सिंधु का सूबा पूराने समय में बहुत ही अब जाओ था और मध्यों के बाद जादा तर्यगिस्तान हो रह गया इसलिए यह मुमकिन है कि मौसम परिवर्तन के उन इलाकों के निवासियों और उनके रहंसान के पद्धित को प्रभावित किया हो लेकिन मौसम के परिवर्तन का प्रभाव दूर दूर तक फैली इस संगा घाटी तक यहां संभव उससे भी दूर फैली थी इस बात का फैसला करने के लिए हमारे पासपरियाप्त आकड़े भी नहीं है अब जैसा कि आप जानते हैं कि यह एंस्याटी बुक के तरीका है ठीक है तो आप विधिवध्यान से थोड़ा सा मन लगा के पड़ते रही है और उसी में इन्हें सुरक्षित भी रखा गया जबकि दूसरे सहर और प्राचिन सब्यता के प्रमार धीरे-धीरे नश्ठ होती सुन्दगाटी सब्यता और उसके बाद के काल खंडों के बीच निरांतर संबंध के साथ ही इस सिसले के तूटने के या उसमें अंतराल के प्रमार भी मिलते हैं यह तूटना इस बात का भी सूचक है कि बाद में आने वाली सब्यता भिन्य प्रकार की थी बाद में आने वाली सब्यता सुरू सुरू में संबहता क्रसी की बहुतायत थी होगी नगर और गोकी नगर और थोड़ा बहुत सहरी जीवन भी मौजूद था खितेहर पक्षपर जोर सायद इस नवानुकत दिया गया जो का आरे थे और उत्तर पश्चमी दिशा में से भारत में एक के बाद एक कई बार आये ऐसा माना जाता है कि आरियोग प्रिवेश सिंदु घाटी यूग के लगभग एक हजार वर्स बाद हुआ यह भी संबह है कि इनमें इतना बड़ा समय का अंतर न रहा हो और पश्मित्तर दिशा से भारत में ये कबीले और जातियां समय समय पर आती रही हो और भारत के जज़बे होती रही हो सबसे पहला बड़ा सांस्कृतिक शमन्वय और मेल जोल बाहर से आने वाले आरियो और उनके द्रविट जाति के लोगों के बीच हुआ जो संबहुता सिंदु घाटी सब्यता के प्रतिनी दी थी इस समय में और मेल जोल से भारती जातियों और बुनियादी भारती संस्कृत का विकास हुआ और जिनमें दोनों सब्यताओं के तत्व साफ दिखाई पड़ते हैं बात में योगो और बहुत सी जातियां आई सबने अपना प्रभाव डाला और फिर यहीं घुल मिलकर रहने लगें तो प्राचीन अभिलेक और ग्रंथ और पुरान इनके बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करूंगा जो की बहुत इंपॉर्टन्ट है और यह जो मैं पढ़ा रहा हूं यह अन्सियाटी भूक से हैं इसलिए यह बहुत इंपॉर्टन्ट है क्योंकि आप उस तरीके से बीधुवत ध्यान दीजिए ध्यान से पढ़िए मन लगा के पढ़ते रहें कांटिन्यू पढ़ते रहें लॉकडाउन में मैं यही गुजारिस करूंगा आपसे कि आप पढ़ते रहें अपने माइंड को सिट अप बनाए रखें पढ़ने के लिए और इस्थ उक आपने का रहें अपने माइंड करें थीजी।